हे गाइस, मेरा नाम है शुभम और आज की इस वीडियो में हम सेटअप और एक्टिवेट करने वाले हैं आईफोन एसई को। तो सबसे पहले स्क्रीन आती है हेलो की, आपको बस होम बटन को दबाना होता है। फिर आपको सेलेक्ट करनी होती है अपनी लैंग्वेज, मैं सेलेक्ट कर रहा हूँ इंग्लिश। फिर आपको सेलेक्ट करनी होती है अपनी कंट्री, मेरी कंट्री है इंडिया तो मैं सेलेक्ट कर रहा हूँ इंडिया। फिर ऑप्शन आता है क्विक स्टार्ट का। अगर आप पहले से ही कोई आईफोन या आईपैड यूज़ कर रहे हो और अगर आप उसे इस आईफोन एसई के पास लाओगे तो ये अपने आप सेटअप हो जाएगा। फ़िलहाल मैं सेलेक्ट कर रहा हूँ सेटअप मैनुअली। आप अपनी प्रेफर्ड लैंग्वेजेस को सेलेक्ट कर सकते हैं, मैंने सिर्फ इंग्लिश सेलेक्ट करी है। उसके बाद आपको अपने आईफोन में जोन जोन से कीबोर्ड चाहिए आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हो। मैंने सिर्फ इंग्लिश और इमोजी कीबोर्ड्स को सेलेक्ट किया है। फिर आपको अपने आईफोन एसई को वाईफाई नेटवर्क से कनेक्ट करना होता है। अगर आपके पास वाईफाई नेटवर्क नहीं है तो आप आईफोन एसई को मैक या पीसी से भी कनेक्ट करके सेटअप कर सकते हैं। तो मैंने भर दिया है अपने वाईफाई का पासवर्ड और अब ये हो रहा है एक्टिवेट। ये एक्टिवेट होने में कुछ सेकंड्स ले लेता है। फिर है डाटा एंड प्राइवेसी, आप टैप करो कंटिन्यू पर। डाटा एंड प्राइवेसी के बाद आपको अपने आईफोन एसई में टच आईडी को ऐड करने का ऑप्शन आएगा। टच आईडी ऐड करने के लिए आपको होम बटन को बार बार टच करना होता है जब तक ये रेड कलर से पूरा भर नहीं जाता। टच आईडी ऐड करने के बाद आपको पासकोड भी क्रिएट करना होता है ताकि फॉर सम रीज़न अगर टच आईडी नहीं चले तो आप पासकोड से भी अपने फ़ोन को अनलॉक कर सकते हो। फिर है ऐप्स एंड डेटा। आप अपने आईफोन एसई में आईक्लाउड या फिर आईट्यून्स में रखे बैकअप को यहाँ पर रिस्टोर कर सकते हो। आप किसी और एंड्रॉयड या आईफोन से भी सारा डाटा ट्रांसफ़र कर सकते हो। फ़िलहाल मैं सेलेक्ट कर रहा हूँ don't transfer apps and data. फिर आपको अपने आईफोन एसई में भरनी होती है अपनी एप्पल आईडी। एप्पल आईडी से ही आप कोई ऐप्स और गेम्स को अपने आईफोन एसई में डाउनलोड कर पाएंगे। अगर आपके पास एप्पल आईडी नहीं है तो आप यहीं पर नई एप्पल आईडी भी बना सकते हैं। आप अगर चाहो तो इस स्टेप को स्किप भी कर सकते हो और बाद में सेटिंग्स में जाकर भी एप्पल आईडी को भर सकते हो। आपको टर्म्स और कंडीशंस को भी एग्री करना होता है। तो मैंने भर दी है अपनी एप्पल आईडी और अब ये लेगा कुछ सेकंड्स एप्पल आईडी को सेटअप करने के लिए। Keep your iPhone up to date, आप टैप करो कंटिन्यू पर। लोकेशन सर्विसेज, आप टैप करो इनेबल लोकेशन सर्विसेज पर। आईक्लाउड कीचेन में ये आपके सारे पासवर्ड्स और क्रेडिट कार्ड इन्फॉर्मेशन रखता है आईक्लाउड पर और ये आपके हर डिवाइसेस में अवेलेबल होती है। ये इन्फॉर्मेशन एनक्रिप्टेड होती है और इसको एप्पल भी रीड नहीं कर सकता। फिर आती है सिरी, आप टैप करो कंटिन्यू पर। सिरी को यूज़ करने के लिए आपको होम बटन को दबाए रखना होता है। आप अपनी सिरी के साथ हुई ऑडियो रिकॉर्डिंग्स को एप्पल को भेज सकते हैं ताकि एप्पल सिरी को और ज़्यादा इम्प्रूव कर सके। फिर ऑप्शन आता है स्क्रीन टाइम का। स्क्रीन टाइम में यह आपको बता देगा कि आपने कौन सी ऐप कितनी देर देखी और आप ऐप्स में टाइम लिमिट भी लगा सकते हैं। आईफोन एनालिटिक्स में आप अपना यूसेज डाटा भेज सकते हैं एप्पल को ताकि एप्पल अपने प्रोडक्ट्स और सर्विसेज को इम्प्रूव कर सके।
इसी तरह ऐप एनालिटिक्स में ये आपके ऐप एक्टिविटी और क्रैश डाटा भेजती है ऐप डेवलपर्स को, ताकि डेवलपर्स अपनी ऐप्स को इम्प्रूव कर सके। अपीयरेंस, ये iOS 13 में नया फीचर आया था जिसमें आप लाइट और डार्क मोड को सेलेक्ट कर सकते हो। डार्क मोड में ज़्यादातर बैकग्राउंड ब्लैक ही रहेगा। वेलकम टू आईफोन, आप टैप कर दो गेट स्टार्टेड पर। तो यही है गाइज आपके आईफोन SE की फ्रेश न्यू होम स्क्रीन। तो इस वीडियो में हमने देखा कि Apple iPhone SE को कैसे एक्टिवेट और सेटअप करते हैं। ऐसे और Tech videos देखने के लिए सब्सक्राइब और शेयर भी कर सकते हैं। मेरा नाम है शुभम और मैं आपसे मिलता हूँ अपनी अगली वीडियो में।